Hello and welcome to logic behind superstitions part 2। अगर आप इस चैनल पे नए हैं और आपको नहीं पता कि logic behind superstitions क्या है, तो logic behind superstitions एक दो वीडियो की छोटी सी सीरीज़ है जिसमें मैं आपको बताता हूँ हमारे आसपास की कॉमन superstitions और उनके पीछे का साइंटिफिक logic, अगर उनके पीछे कोई साइंटिफिक logic है। तो अगर आपने अभी तक logic behind superstitions part 1 नहीं देखा है तो आप आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं और डिस्क्रिप्शन में लिंक भी चेक कर सकते हैं, वहां से भी आप logic behind superstitions part 1 देख सकते हैं। तो उस वीडियो में मैंने आपको 8 कॉमन superstitions और उनके पीछे का साइंटिफिक logic बताया था और इस वीडियो में उसी लिस्ट को आगे बढ़ाते हुए 7 और कॉमन superstitions और उनके पीछे का साइंटिफिक logic बताऊंगा और लास्ट में ओवरऑल रिव्यू देते हुए मैं आपको ये भी बता दूंगा कि टोटल 15 में से कौन से superstitions में से कौन से आज काम करेंगे और कौन से आज के टाइम में काम नहीं करेंगे। और इस वीडियो के एंड में मैं अपनी खुद की थ्योरी दूंगा कि क्यों ये superstitions बनाए गए थे, इनके पीछे का साइंटिफिक logic सीधे सीधे लोगों को क्यों नहीं बताया गया था। So let's begin. Number 1 पे आता नो हेयर कट और शेविंग ऑन ट्यूसडे, मतलब कि मंगलवार को हमें बाल और दाढ़ी नहीं बनवानी चाहिए। और मंगलवार को बार बार यानी नाई अपना कोई भी टूल टच नहीं करते हैं और मंगलवार को वो अपनी दुकानें भी बंद रखते हैं। तो अंधविश्वास के अनुसार मंगलवार के भगवान कूजा या मंगल ग्रह हैं जो कि हमारे ऊपर बुरा प्रभाव या इफेक्ट डालते हैं, लेकिन हमारे बालों में हमारी बॉडी की पूरी पावर स्टोर होती है जिससे हमारे ऊपर मंगल ग्रह का बुरा प्रभाव नहीं पड़ता। तो अगर हम ट्यूसडे या मंगलवार को अपने बाल कटवाते हैं तो हमारे बालों में जो हमारी पावर स्टोर होती है वो पावर रिड्यूस हो जाएगी, जिसके कारण हमारे ऊपर मंगल ग्रह का बुरा प्रभाव पड़ने लगेगा और हमारे साथ बहुत ही बुरा होगा। तो इसके पीछे का साइंटिफिक logic बहुत सिंपल है। ज़्यादातर लोग बाल बनवाने संडे को जाते हैं क्योंकि इंडिया में संडे को ही हॉलीडे होता है और लोग वीकेंड में बाल बनवाते हैं जिनमें स्टूडेंट, कॉलेज, ऑफिस सभी लोग होते हैं। तो इसीलिए सभी नाई सैटरडे, संडे और मंडे बहुत बिजी रहते हैं क्योंकि कुछ आलसी लोग मंडे यानी सोमवार को भी बाल कटवाने जाते हैं ताकि वो शनिवार और रविवार की लंबी लाइन से बच सकें। तो इसी के कारण बार्बर्स को 3 दिन लगातार काम करना पड़ता है। जब पूरी दुनिया संडे को अपनी छुट्टी मना रही होती है, उस संडे को सभी बार्बर्स यानी नाई बहुत ही मेहनत से और बहुत ही ज़्यादा काम कर रहे होते हैं। तो अब 3 दिन काम करने के बाद बार्बर्स को छुट्टी तो चाहिए, तो इसीलिए ट्यूसडे यानी मंगलवार को बार्बर्स अपनी दुकानें बंद रखते हैं ताकि वो उस दिन रेस्ट कर सकें और अपनी दुकान की सारी शॉपिंग भी कर सकें, क्योंकि उसके बाद उनको लगातार पूरे हफ्ते काम ही करना होता है और उनको ट्यूसडे वो एक ही दिन एज अ हॉलीडे मिलता है। तो इसीलिए हमें ट्यूसडे यानी मंगलवार को बाल कटवाने नहीं जाना चाहिए। लेकिन ये सिर्फ आपको इंडिया में ही देखने को मिलेगा। अगर आप इंडिया के बाहर किसी और कंट्री में जाते हैं तो वहाँ ट्यूसडे यानी मंगलवार को भी आपको सारी बार्बर शॉप खुली दिख जाएंगी। नंबर 2 पे आता है फास्टिंग मेक्स गॉड हैप्पी, मतलब कि उपवास करने से भगवान खुश होते हैं। इसके पीछे का अंधविश्वास तो इसके नाम से ही पता चल जाता है। तो अंधविश्वास ये कहता है कि हमें रेगुलरली फास्ट यानी व्रत रखते रहना चाहिए जिससे भगवान हमारे ऊपर खुश रहता है। हम्म, मतलब अपने बच्चों को कोई भूखा देख के खुश रह सकता है। अगर आप एक पेरेंट हैं तो ध्यान से सोचिए, क्या आप अपने बच्चों को भूखा देख के खुश रह सकते हैं? या आप कोई स्टूडेंट हैं तो अपने पेरेंट्स से पूछिए कि क्या वो आपको भूखा देख के खुश रह सकते हैं। और लोग तो कहते हैं कि हम सभी भगवान के बच्चे हैं, मतलब कि अगर हम फास्ट रखेंगे, भूखे रहेंगे तो भगवान खुश होंगे। खैर इस बात को छोड़ते हैं, बात करते हैं इसके पीछे के साइंटिफिक logic की। तो आजकल के समय में लोग घर का खाना खाने की जगह बाहर का खाना खाने में ज़्यादा विश्वास रखते हैं और न जाने कितने तरह के फास्ट फूड खाते रहते हैं, जैसे कि चिप्स, पिज़्ज़ा, बर्गर, कुरकुरे, समोसा और न जाने हज़ारों फास्ट फूड। तो ऐसे में हमारी बॉडी को बहुत मेहनत करनी पड़ती है, क्योंकि आजकल के लोग खाना को ज़्यादा चबाने में भी विश्वास नहीं रखते हैं और कहते हैं कि हमारे पास टाइम नहीं है, इसलिए हम जल्दी खाना खा के चले जाएंगे। तो जिस प्रकार एक मशीन को लंबे समय तक चलने के लिए आराम की ज़रूरत होती है, उसी प्रकार हमारी बॉडी भी एक मशीन है जिसको लंबे समय तक चलने के लिए आराम की ज़रूरत है। इसीलिए हमें समय समय पर फास्ट यानी उपवास रखना चाहिए, जिससे कि हमारी बॉडी को एक दिन का रेस्ट मिल सके, जिससे हमारी बॉडी लंबे समय तक चलती रहेगी। अगर साफ शब्दों में बोला जाए तो फास्ट रखने से आपकी बॉडी लंबे समय तक चलेगी, मतलब कि आप लंबे समय तक ज़िंदा रहेंगे और भगवान भी खुश हो जाएंगे। बहुत फ़ायदे होते हैं उपवास रखने के, आप भी खुश, आपका शरीर भी खुश, भगवान भी खुश। तो इसी खुशी खुशी में वीडियो को लाइक भी कर दीजिए, जिससे मैं भी थोड़ा सा खुश हो जाऊंगा। नंबर तीन पे आता है we should not chew tulsi leaves, मतलब कि हमें तुलसी के पत्तों को नहीं चबाना चाहिए। तो अंधविश्वास के अनुसार तुलसी भगवान देव विष्णु की पत्नी का अवतार है, इसीलिए हिंदू माइथोलॉजी के अनुसार तुलसी के पत्तों को बहुत पवित्र माना जाता है और इसीलिए हिंदू माइथोलॉजी हमें तुलसी के पत्तों को चबाने का अधिकार नहीं देती है, क्योंकि वो बहुत पवित्र होता है। इस logic के हिसाब से तो हमें प्रसाद भी नहीं खाना चाहिए, क्योंकि वो भी पवित्र ही होता है। और अगर हमें प्रसाद खाने से मना नहीं किया जाता, मतलब प्रसाद पवित्र नहीं होता है। अरे छोड़ते हैं, बात करते हैं अगर इसके पीछे की साइंटिफिक logic की, तो तुलसी के पत्तों में बहुत ही ज़्यादा मात्रा में मरकरी और आयरन पाया जाता है। तो अगर हम तुलसी के पत्तों को चबाएंगे तो ये एलिमेंट यानी तत्व हमारी मक्कल कैविटी यानी हमारे मुंह में मिक्स हो जाते हैं, जो कि हमारे दांतों के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। उसी के साथ साथ तुलसी एसिडिक यानी अम्लीय होती है। एसिड हमारे दांतों के लिए बहुत ही ज़्यादा हानिकारक होता है। इसके बारे में भी मैं आगे एक वीडियो बनाने वाला हूं, तो अगर आप वो वीडियो मिस न कर सके तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। आगे बढ़ते हैं, नंबर चार पे आता है take bath after coming from funeral, मतलब कि हमें शमशान घाट से आने के बाद नहा लेना चाहिए, क्योंकि भूत लग जाता है हमारे पीछे। सच में भूत लग जाता है हमारे पीछे। अंधविश्वास तो यही कहता है कि भूत लग जाता है आपके पीछे। बात करें अगर इसके पीछे की साइंटिफिक logic की, तो जिस भी जगह डेड बॉडी को गाड़ा या जलाया जाता है वो जगह बिल्कुल भी साफ नहीं होती है, तो ऑब्वियसली उस जगह में बहुत सारे जर्म्स और बीमारियां होती हैं, इसीलिए हमें फ्यूनरल से आने के बाद नहा लेना चाहिए।
नहीं तो भूत लग जाएगा। ये सेम चीज़ हॉस्पिटल से आने के बाद भी लागू होती है, क्योंकि हॉस्पिटल में तो बीमारियां ही बहुत सारी होती हैं और भूत वूत नहीं लगता है आपके पीछे, इसलिए घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो अगली बार आपको कोई डराए तो आप उसको मेरा ये वीडियो दिखा सकते हैं, मेरा भी वॉच टाइम और व्यूज़ बढ़ जाएंगे। नंबर पाँच पे आता है crush snake's head after killing, मतलब कि हमें सांप को मारने के बाद उसका सर कुचल देना चाहिए। वैसे हमें किसी भी जानवर को मारना तो नहीं चाहिए, पर अपने बचाव के लिए अगर हम बाई चांस सांप को मार देते हैं तो ये अंधविश्वास है कि हमें उसका सर कुचल देना चाहिए। तो अंधविश्वास के अनुसार अगर हम सांप को मारने के बाद उसका सर नहीं कुचलेंगे तो उसकी आंखों में सांप का कोई रिलेटिव हमारी फ़ोटो देख के बदलापुर मोड में आके हमसे बदला लेगा। जी हाँ, अगर हम सांप को मारने के बाद उसका सर नहीं कुचलेंगे तो सांप का कोई रिलेटिव उसकी आंखों में हमारी पिक्चर को देख के बदलापुर मोड में आके हमसे बदला लेगा, जो कि बहुत ही ज़्यादा इलॉजिकल लगता है, क्योंकि सांप की आंखें कोई कैमरा तो है नहीं। तो सांप को मारने के बाद उसका सर कुचलने के दो रीज़न हैं। बात करते हैं अगर पहले रीज़न की, सांप को मारने के बाद उसका सर इसलिए कुचल देना चाहिए ताकि सांप को एक इंस्टेंट और पेनलेस डेथ मिल सके। अगर हम उसे मार के उसका सर ऐसे ही खुला छोड़ देंगे तो उसे बहुत ही ज़्यादा पेनफुल डेथ मिलेगी, जो कि बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। और बात करते हैं अगर दूसरे रीज़न की, तो सांप मरने के बाद भी कुछ घंटे तक काट सकते हैं और जहर छोड़ सकते हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा हानिकारक हो सकता है। तो इसीलिए लोगों को बचाने के लिए हमें सांप को मारने के बाद उसका सर कुचल देना चाहिए ताकि सांप को एक इंस्टेंट और पेनलेस डेथ मिल सके और ताकि वो किसी को काट भी ना सके। और एक और रीज़न आ जाता है, अगर हम सांप को मारने के बाद उसका सर नहीं कुचलेंगे तो उसके परिवार वाले हमको मतलब हमारी फ़ोटो देख लेंगे, क्योंकि सांप की आंखें एक कैमरा होती है digital Canon D two hundred D S L R camera, हमारी फ़ोटो वहाँ बढ़िया कोलाज बन के सेव रहती है। तो वो अगर वो हमारी फ़ोटो देख लेंगे तो बदलापुर मोड़ में आ जाएंगे और हमसे बदला लेंगे। नंबर छः पे आता है टूटे कांच में नहीं देखते, और अगर घर में कांच टूटा है तो कोई ना कोई अपशगुन होगा। बात कर लेते हैं जहाँ तक टूटे कांच में ना देखने की बात है तो उसके पीछे छोटा सा logic है जो कि आपको बहुत इरेलीवेंट भी लगेगा। तो बात कर लेते हैं कि टूटे कांच में क्यों नहीं देखना चाहिए। तो टूटे कांच में इसलिए नहीं देखना चाहिए क्योंकि पहले के टाइम में इलेक्ट्रिसिटी नहीं हुआ करती थी और लोगों को अच्छे से नहीं दिखा करता था, तो लोग अपने आप को ही हर्ट कर लिया करते थे टूटे शीशे में देख के। और अगर बात करते हैं कि घर में टूटा हुआ शीशा क्यों नहीं रखते हैं या टूटा हुआ कांच क्यों नहीं रखते हैं, लोग बोलते हैं कि घर में टूटा हुआ शीशा रखने से या टूटा हुआ कांच रखने से घर में अपशगुन होता है। अपशगुन तो बात करते हैं ये अंधविश्वास बना कैसे। तो पहले के टाइम में कांच बहुत ही कीमती हुआ करते थे और बहुत ही कमज़ोर हुआ करते थे, उसके साथ साथ बहुत ही महंगे आया करते थे। तो इसीलिए पहले के लोगों ने ये सुपरस्टिशन बनाया कि अगर घर में कांच टूटा तो कोई ना कोई अपशगुन होगा। तो अपशगुन तो कोई चाहता नहीं है, इसीलिए लोग कांच को बहुत संभाल के रखते थे ताकि वो कांच टूट ना सके। और अगर संभाल के रखेंगे तो उनकी पैसे की वैल्यू रही आएगी, क्योंकि पहले के कांच या शीशा या मिरर आप जो भी चाहे बोल सकते हैं बहुत ही महंगे मिलते थे। लेकिन आज के मिरर्स तो बहुत ही सस्ते मिलते हैं और आज के टाइम में ये इसका कोई सेंस ही नहीं बनता है, क्योंकि <clears throat> आज तो दस दस रुपये में कांच और मिरर और सीनरी मिल जाती हैं। तो ये सिर्फ एक अंधविश्वास है। अगर आपके घर में कोई टूटा कांच है और अगर कोई टूटा शीशा है तो ध्यान दीजिएगा कि उससे कोई हर्ट ना हो पाए। और बात ये होगी कि अगर उससे कोई हर्ट होगा तो लोग यही कह देंगे कि टूटा शीशा या कांच था, अपशगुन हो गया। और अगर आप किसी ऊपर जगह पे रखते हैं ताकि कोई पा ना पाए या वहाँ से वो गिर ना सके तो कोई अपशगुन नहीं होने वाला है। आप टूटे शीशे को भी बचा के रख सकते हैं, कम से कम पैसा तो बचेगा। बस आपको सिर्फ ये ध्यान देना है कि उससे कोई हर्ट ना हो, नहीं तो लोग तो यही कहेंगे कि अपशगुन हो गया। पर वो भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, क्योंकि नंबर सात पे आता है चंद्र ग्रहण और सूर्य ग्रहण के समय में हमें अपने घर से बाहर नहीं निकलना चाहिए। खासकर ये भी बोला जाता है कि प्रेग्नेंट वुमन यानी कि गर्भवती महिलाओं को सूर्य ग्रहण या चंद्र ग्रहण के समय में घर से बाहर नहीं निकलना चाहिए। बात कर लेते हैं अगर इसके पीछे के अंधविश्वासों की, तो ये बोला जाता है कि सूर्य ग्रहण या चंद्र ग्रहण पड़ने से पहले ही हमें खाना पीना जो भी हमारा काम होता है वो सब कुछ कर लेना चाहिए और सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण के टाइम में ऐसे ही घर में मतलब बैठे रहना चाहिए। बात करते हैं अगर इसके पीछे की साइंटिफिक logic की, तो सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण के समय में हमारी अर्थ पे बहुत ही हार्मफुल अल्ट्रावायलेट यूवी रेज आती हैं, जो कि हमारी बॉडी के लिए बहुत ही ज़्यादा हार्मफुल होती है, स्पेशली प्रेग्नेंट वुमन यानी गर्भवती महिलाओं के लिए, क्योंकि उनके पेट में तो एक छोटा सा बच्चा होता है। तो फॉर the conclusion, हमें सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण के समय में अपने घर से नहीं निकलना चाहिए, क्योंकि वो हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा हार्मफुल हो सकता है। तो logic behind superstitions part one और इस वीडियो को मिला के मैंने आपको टोटल पंद्रह superstitions और उनके पीछे का साइंटिफिक logic बता दिया है। तो जैसे कि मैंने वीडियो की शुरुआत में बोला था कि मैं लास्ट में दो चीज़ें बताऊंगा, जिनमें से पहली थी कि पूरे पंद्रह superstitions में से बताना कि कौन से सुपरस्टिशन आज काम करेंगे और कौन से काम नहीं करेंगे, और दूसरा मैं अपनी खुद की थ्योरी देने वाला था कि क्यों superstitions बनाए गए थे। तो बात कर लेते हैं अगर पहली चीज़ की, तो पहले मैंने बोला था कि मैं सारे superstitions में से बताऊंगा कि कौन से आज के टाइम में काम करेंगे कौन से नहीं करेंगे। तो पहले तो मैं आपको बता देता हूं कि पिछली वीडियो को और इस वीडियो को मिला के मैंने कौन कौन से superstitions के बारे में बता बताया है। तो पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया है दरवाजे पे नींबू मिर्ची टंगाने से माँ लक्ष्मी नहीं आती।
रात में झाड़ू नहीं लगाना चाहिए, अपशगुन होता है। उत्तर दिशा की तरफ हमें सर करके नहीं सोना चाहिए। बिल्ली रास्ता काट दे तो हमें आगे नहीं जाना चाहिए। अगर हम कोई अच्छा काम करने बाहर जा रहे हैं तो घर से हमें दही चीनी खा के निकलना चाहिए। खाते टाइम बात नहीं करना चाहिए और पीपल के पेड़ के पास नहीं जाते क्योंकि भूत रहता है। और इस वीडियो में मैंने आपको बताया है कि मंगलवार को बाल क्यों नहीं कटवाते, फास्ट रखने से भगवान क्यों खुश रहते हैं, तुलसी के पत्तों को चबाए क्यों नहीं जाता, शमशान घाट से आने के बाद नहाया क्यों जाता है, सांप को मारने के बाद उसका सर क्यों कुचल दिया जाता है, टूटे शीशे में क्यों नहीं देखना चाहिए और चंद्र ग्रहण और सूर्य ग्रहण के समय में हमें घर से बाहर क्यों नहीं निकलना चाहिए। तो अब मैं सीधे सीधे आपको बता देता हूँ कि कौन से superstitions आज के टाइम में काम करेंगे। तो जो सुपरस्टिशन आज के टाइम में काम करेंगे वो है दरवाजे पे नींबू मिर्ची टंगाना, दूसरा नॉर्थ की तरफ सर करके नहीं सोना चाहिए या उत्तर की तरफ सर करके नहीं सोना चाहिए, तीसरा घर से हमें दही चीनी खा के निकलना चाहिए, खाते टाइम बात नहीं करते, उसके बाद no hair cut on Tuesday, fast रखने से भगवान खुश होते हैं, तुलसी के पत्तों को हमें नहीं चबाना चाहिए, शमशान घाट से आने के बाद हमें नहा लेना चाहिए, सांप को मारने के बाद उसका सर कुचल देना चाहिए और सूर्य ग्रहण के समय में हमें घर से बाहर नहीं निकलना चाहिए। मुझसे एक सुपरस्टिशन छूट गया है जो कि मैंने पिछली वीडियो में बताया था, तो वो सुपरस्टिशन है कि पानी में सिक्के फेंकने से हमारा गुड लक बढ़ता है, जो कि आज के टाइम में काम नहीं करेगा। तो ये सारे superstitions थे जो आज के समय में भी काम करेंगे। और अगर आपको जानना है कि ये आज के समय में काम क्यों करेंगे तो आप logic behind superstitions part one देख सकते हैं, जिसका लिंक आगे आपको वीडियो में मिलेगा, डिस्क्रिप्शन में है और आई बटन पर क्लिक करके भी आप देख सकते हैं। अब बात कर लेते हैं दूसरी चीज़ की। दूसरी चीज़ मैंने बोली थी कि मैं अपनी खुद की थ्योरी दूंगा कि क्यों ये superstitions बनाए गए थे। तो मुझे ऐसा लगता है, मैंने इसे कहीं से पढ़ा नहीं है या कहीं देखा नहीं है या किसी को बोलते सुना नहीं है। तो पहले के टाइम में लोग बहुत ही एडवांस और उनकी टेक्नोलॉजी भी बहुत एडवांस हुआ करती थी, तभी तो उड़ने वाले रथ चला करते थे। रामायण देखी है ना? हाँ। तो पहले के लोग अगर एक एक इंडिविजुअल को जाके पढ़ाते कि इसको करने से ये होगा, इसको मत करो, इसको करने से ये होगा, इसको मत करो, तो लोग उनको पागल बोलते और उनकी बातों को नहीं मानते। पर पहले के लोग दूसरे लोगों का भला चाहते थे, इसीलिए उन्होंने सुपरस्टिशन बनाया ताकि लोग अच्छी चीज़ें करते रहें, उनका भला होता रहे और उन्हें परेशान भी ना होना पड़े। लेकिन इसका फ़ायदा भी आगे चल के बहुत लोगों ने बताया और अपने फ़ायदे के लिए ही बहुत सारे सुपरस्टिशन बना दिए। जैसे कि मंदिर में मंगलवार को जाके वो दूध चढ़ाने से आपकी इच्छा पूरी हो जाएगी और मंदिर में दान पेटी में पैसा डालने से बहुत कुछ होता है और ऐसे ना जाने हज़ारों। पर जो मैंने सुपरस्टिशन आपको इस वीडियो में और logic behind superstition part one में बताएं, उन्हीं के पीछे साइंटिफिक logic थे। अगर मुझसे कुछ सुपरस्टिशन मिस हो गए तो आप कमेंट में करके बता सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, वीडियो पसंद नहीं आया तो डिसलाइक करें और ऐसे ही और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कीजिए the logical talk को। अगर आपको इस वीडियो का फर्स्ट पार्ट देखना है तो ऊपर वाली वीडियो पे क्लिक करें और अगर आपको जानना है कि कुछ लोग बौने क्यों रह जाते हैं तो नीचे वाली वीडियो पे क्लिक करें। Thanks for watching.